हेलो दोस्तों, आज हम RAS Pre 2023 व Rajasthan police sub inspector SI exam series 2023 के लिए आज 24 कैरेट ब्रह्मास्त्र कंटेंट वाला मॉडल पेपर उनतीसवां दोस्तों आपके सामने लेकर आ चुका हूं। भाई इससे पहले 28 मॉडल पेपर दोस्तों हमारे कंप्लीट हो चुके हैं, अगर नहीं देखा तो उनका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाकर दोस्तों जरूर देखना। और भाई ये मैं गारंटी के साथ दोस्तों आपको बोल रहा हूँ, अगर आपकी एग्जाम तक दोस्तों हमारे इस एग्जाम सीरीज के मॉडल पेपर आपने अगर कंटिन्यू दोस्तों अच्छे से अच्छे से दोस्तों देख लिया ना, तो आपकी किस्मत कितनी औकात नहीं रहेगी आपकी एग्जाम में कि आपके सिलेक्शन को रोक लेगी। आप दोस्तों क्वेश्चन को देखते ही क्वेश्चन की खोपड़ी में छेद करोगे, ये भाई मेरा आपसे वादा है, क्योंकि दोस्तों हमारा कंटेंट है वो बहुत ही बेहतरीन लेवल के क्वेश्चन है। आपकी एग्जाम में एक रामबाण, एक मील का पत्थर दोस्तों साबित होंगे। यहाँ से दोस्तों आपकी एग्जाम में भाई आपको हूबहू क्वेश्चन देखने को मिलेगा। तो देखते हैं दोस्तों इस मॉडल पेपर का फर्स्ट क्वेश्चन क्या होगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों पहला क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से राजस्थान की प्रथम पवन ऊर्जा परियोजना कौन सी है? देवगढ़, बीठड़ी, फलोदी या अमर सागर। तो दोस्तों हमारे इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा उत्तर नंबर डी दोस्तों बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, है ना। अमर सागर पवन ऊर्जा परियोजना दोस्तों राजस्थान की प्रथम पवन ऊर्जा परियोजना है, इस बात का ध्यान रखना। और ये दोस्तों नोट करना है, साथ ही साथ में ये जैसलमेर में स्थित है, जैसलमेर में स्थित है, ठीक है। इसके अलावा देखिए दोस्तों आप ये भी नोट करना है कि राजस्थान में वर्तमान में तीन पवन ऊर्जा परियोजनाएं भाई संचालित है ना। कौन कौन सी? एक नंबर तो होगी अमर सागर वाली, दो नंबर पे देवगढ़, ठीक है। और ये कहाँ पर पड़ती है दोस्तों? ये प्रतापगढ़ में स्थित है, राज्य की दूसरी पवन ऊर्जा परियोजना है, ठीक है, ये प्रतापगढ़ में स्थित है। तीसरी दोस्तों हमारी आ गई बीठड़ी, जो दोस्तों फलोदी जोधपुर में स्थित है, फलोदी जोधपुर में स्थित है। भाई यहाँ पर मैं आपको एक बात दोस्तों क्लियर कर देता हूँ कि मैं जो बोलूँगा हर बात दोस्तों आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी इंपॉर्टेंट है, और दोस्तों आरपीएससी द्वारा किसी न किसी एग्जाम में पूछी गई है, ठीक है। इसलिए अपने हाथ में दोस्तों नोटबुक रखिए और भाई नोट करते जाइएगा, ठीक है। तो ये तीन हो गई दोस्तों हमारी पवन ऊर्जा परियोजनाएं। इसके अलावा देखिए दोस्तों अगर आपको क्वेश्चन ये पूछ ले भाई, है ना, ये पूछ ले कि दोस्तों राजस्थान, नोट करना, राजस्थान राजस्थान पवन एवं एवं हाइब्रिड हाइब्रिड है ना ऊर्जा नीति दोस्तों, ऊर्जा नीति कब जारी की गई? ये क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट है। राजस्थान पवन एवं हाइब्रिड ऊर्जा नीति कब जारी की गई? तो दोस्तों नोट करना 2019 में भाई ये जारी की गई थी, आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी इंपॉर्टेंट है ना। इसके अलावा देखिए अगर आपको ये पूछ ले कि पवन ऊर्जा के मामले में सबसे ज़्यादा है ना, सबसे ज़्यादा मतलब दोस्तों ऊर्जा कौन सा जिला उत्पादन करता है, तो जैसलमेर ही करता है, नाम आता है जैसलमेर का, है ना। इसके अलावा देखिए दोस्तों अगर आपको ये क्वेश्चन पूछ ले कि राजस्थान का सबसे बड़ा पवन ऊर्जा संयंत्र कहाँ है, तो दोस्तों नाम आता है हमारा जासकरण का, जासकरणपुर का, जासकरणपुर का दोस्तों ये जैसलमेर में स्थित है, जहां पर राजस्थान में सबसे बड़ा पवन ऊर्जा संयंत्र स्थित है, ठीक है। बड़ा गजब का प्रश्न था। तो उत्तर नंबर दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, प्रथम पवन ऊर्जा की बात हो रही है तो दोस्तों अमर सागर पवन ऊर्जा परियोजना। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा उत्तर नंबर डी दोस्तों बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा भाई, ठीक है। इसमें कंफ्यूज होने की कोई बात नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों क्या होगा। और यहाँ पर देखिए दोस्तों मैं आपको एक बात बताऊं कि दोस्तों ऐसा कंटेंट लोग आपको भाई पेड कोर्स में प्रोवाइड नहीं कराते। यहाँ पर दोस्तों Q50GK पर आपको एक जेन्युइन, एक यूनिक और एक ऑथेंटिक कंटेंट दोस्तों देखने को मिलता है। ये दोस्तों मैं गारंटी के साथ आपको बोल सकता हूँ कि ऐसा कंटेंट दोस्तों आपको नहीं यकीन होना तो चाहे आप दोस्तों किसी भी कोचिंग संस्थान के ऑफलाइन है ना, किसी भी कोचिंग संस्थान के ऑफलाइन या दोस्तों ऑनलाइन ऑनलाइन कंटेंट को उठाकर देख लेना, हमारे कंटेंट से भाई बेहतरीन कंटेंट नहीं मिलेगा। ये गारंटी के साथ दोस्तों मैं बोल रहा हूँ, क्योंकि दोस्तों ऐसा कंटेंट आपको पेड कोर्स में इतनी भारी भरकम फीस लेकर भी दोस्तों लोग आपको प्रोवाइड नहीं कराते भाई। ये रटा रटा कंटेंट नहीं है, मेहनत से तैयार किया कंटेंट है दोस्तों, जो आपके लिए दोस्तों आपका भाई मेहनत करता है यार। आपका फर्ज बनता है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना, अगर नहीं किया हो तो दोस्तों कर लेना और वीडियो को लाइक कर देना। यहाँ पर देखिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बड़ा गजब का प्रश्न है भाई, क्या बोल रहा है देखिए, इंदिरा गांधी नहर परियोजना की बात हो रही है, ठीक है, IGNP की बात हो रही है, IGNP Indira Gandhi नहर परियोजना की बात हो रही है। तो यहाँ पर देखिए इसमें से गलत कथन कौन सा है, ठीक है। इस परियोजना को पहले राजस्थान नहर के रूप में जाना जाता था और उन्नीस सौ बयासी में इसका नाम बदलकर इंदिरा गांधी लिफ्ट नहर परियोजना कर दिया गया। ये बात बिल्कुल सही है क्या? नहीं दोस्तों, ये बात बिल्कुल सही नहीं। यहाँ तक तो दोस्तों बिल्कुल सही है, यहाँ तक तो बिल्कुल सही है ये बात। यहाँ पर देखिए क्या बोल रहा है, इस परियोजना को पहले राजस्थान नहर के रूप में जाना जाता था, बिल्कुल सही बात है दोस्तों। लेकिन उन्नीस सौ चौरासी में, नोट करना, लेकिन उन्नीस सौ चौरासी में इसका नाम बदलकर इंदिरा गांधी लिफ्ट नहर परियोजना कर दिया गया है ना। क्या कर दिया गया था? इंदिरा गांधी लिफ्ट नहर परियोजना कर दिया गया था। उन्नीस सौ चौरासी आएगा इसकी जगह, उन्नीस सौ चौरासी, अब बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। तो पहला कथन तो क्या हो गया, गलत हो गया। दूसरा कथन देखते हैं, इंदिरा गांधी लिफ्ट नहर परियोजना में नौ लिफ्ट नहरें हैं, नौ नहीं है दोस्तों, टोटल सात लिफ्ट नहरें, इस बात का ध्यान रखना। कितने हैं? सात लिफ्ट नहरें। आगे देखिए दोस्तों, इस नहर की कल्पना शार्दुल सिंह ने की थी। नहीं दोस्तों, इस नहर की जो इंदिरा गांधी नहर परियोजना IGNP है, उसकी दोस्तों दिमाग की, किसके दिमाग की उपज है? तो दोस्तों नोट करना, बीकानेर का इंजीनियर कंवर सेन का नाम आता है, कंवर सेन का नाम आता है दोस्तों यहाँ पर। इस बात में दोस्तों आपको है ना दोस्तों कंफ्यूज नहीं होना चाहिए। तो दोस्तों दूसरा ऑप्शन भी गलत है और तीसरा ऑप्शन भी गलत है। चौथा देखते हैं दोस्तों क्या बोल रहा है यहाँ पर। चौथा ऑप्शन देखिए क्या बोल रहा है, एक मिनट, बोल रहा है कि नहर हरियाणा से नहीं गुजरती है। तो दोस्तों ये तो पंजाब, हरियाणा और राजस्थान की संयुक्त परियोजना है ना, इंदिरा गांधी नहर परियोजना। तो, तो ये चौथा ऑप्शन भी दोस्तों इसका गलत हो गया। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए गलत कथन पूछ रहा था ना यहाँ पर, एक मिनट दोस्तों, अब देखिए क्या बोल रहा है कि गलत कथन कौन सा है। अब अब बिल्कुल सही दिख रहा है ना। अब देखिए गलत कथन पूछ रहा है तो गलत कथन कौन सा है, तो भाई इसका पहला भी गलत है, दूसरा भी गलत है, तीसरा भी गलत है, चौथा भी गलत है। तो दोस्तों इसमें डी हो जाएगा, एक दो तीन चार। दोस्तों ऐसे ऐसे ऑप्शन भी आते हैं भाई एग्जाम में, इसका नाम आरपीएससी है, कुछ भी दोस्तों पूछ सकते हैं, तो ध्यान रखना। इंदिरा गांधी नहर परियोजना दोस्तों पंजाब, हरियाणा और राजस्थान की संयुक्त परियोजना है। इसकी जो कल्पना है वो दोस्तों बीकानेर के इंजीनियर कंवर सेन ने की थी। यहाँ पर लिख के बता देता हूँ, कंवर सेन ने की थी, है ना। इसके अलावा देखिए इसमें सात लिफ्ट नहर है और दोस्तों उन्नीस सौ चौरासी में इसका नाम क्या, उन्नीस सौ चौरासी में दोस्तों चेंज करके इंदिरा गांधी लिफ्ट नहर परियोजना कर दिया गया था, वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों और इंदिरा गांधी नहर परियोजना से क्या क्या क्वेश्चन आ सकते हैं भाई, हमें ये क्वेश्चन देखना है, है ना, ये प्रश्न देखना है। तो दोस्तों देखिए इंदिरा गांधी नहर परियोजना से और क्या क्या प्रश्न आ सकते हैं, तो नोट करना दोस्तों। यहाँ पर देखिए दोस्तों इसका जो उद्गम होता है ना, उद्गम, उद्गम की बात करें, उद्गम होता है वो दोस्तों हरि के बैराज बांध से होता है, हरि के बैराज बांध से होता है। और दोस्तों इसमें दो नदियों का पानी आता है भाई, कौन कौन सी, सतलुज और व्यास नदियों का पानी आता है, वेरी इंपॉर्टेंट है, गलती से रावी व्यास मत कह देना। अक्सर स्टूडेंट यहीं पर कंफ्यूजन होते हैं कि सतलुज और व्यास नदी का पानी आता है, गलती से रावी व्यास कर देते हैं, ठीक है। तो इसमें आपको कंफ्यूज नहीं होना है। इसके अलावा देखिए दोस्तों इंदिरा गांधी नहर परियोजना की राजस्थान में कुल लंबाई कितनी है, तो दोस्तों नोट करना 480 किलोमीटर राजस्थान में टोटल लंबाई है इंदिरा गांधी नहर परियोजना की, ठीक है, आईजीएनपी की। इसमें से देखिए देखिए दोस्तों एग्जाम में यह क्वेश्चन पूछा जाता है कि इंदिरा गांधी मुख्य नहर की लंबाई कितनी है ना, इंदिरा गांधी मुख्य नहर की लंबाई कितनी है, तो दोस्तों 445 किलोमीटर इंदिरा गांधी मुख्य नहर की लंबाई है, ठीक है। अब आपको क्वेश्चन यहाँ पर एक क्वेश्चन और पूछा जाएगा कि दोस्तों राजस्थान में इसका विस्तार कहाँ से कहाँ तक है भाई, तो नोट करना इंदिरा गांधी नहर का विस्तार है राजस्थान में मासीता वाली हनुमानगढ़ से, है ना, मासीता वाली हनुमानगढ़ से लेकर दोस्तों बाड़मेर के गडरा रोड तक, बाड़मेर के गडरा रोड तक दोस्तों इसका विस्तार किया गया है, है ना। ये हो गया गडरा रोड, गडरा रोड तक दोस्तों इसका विस्तार किया गया है, इस बात का दोस्तों ध्यान रखना। इंदिरा गांधी नहर परियोजना का विस्तार मसीता वाली हनुमानगढ़ से लेकर बाड़मेर के गडरा रोड तक इसका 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 दोस्तों क्या है, विस्तार किया गया है। इसके अलावा देखिए इसके बारे में और एक फैक्ट और रह गया, इंदिरा गांधी नहर परियोजना को राजस्थान की मरु गंगा भी कहते हैं दोस्तों, वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको मरु गंगा भी कहते हैं, रट लेना भाई ये क्वेश्चन, ठीक है। यहाँ से दोस्तों एग्जाम में बार बार आपको दोस्तों किसी न किसी एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिलता है। तो इंदिरा गांधी नहर परियोजना कंप्लीट, इसकी टोटल सात लिफ्ट नहर है दोस्तों, जो आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। तो इस प्रकार हमारे इस क्वेश्चन का आंसर उत्तर नंबर डी दोस्तों बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, चारों खत्म दोस्तों इसके गलत थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों क्या होगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों भाई इसका नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्टिसोल मिट्टी दोस्तों राजस्थान के किस भाग में मिलती है? उत्तर पश्चिमी भाग में, दक्षिणी पश्चिमी भाग में, दक्षिणी पूर्वी भाग में, पूर्वी भाग में। तो दोस्तों हमारे इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा उत्तर नंबर दोस्तों क्या हो जाएगा, दक्षिणी देना दक्षिणी पूर्वी भाग में दोस्तों काली मिट्टी पाई जाती है। और वर्टिसोल मिट्टी को दोस्तों क्या कहते हैं, काली मिट्टी कहते हैं। मध्यम काली मिट्टी बोल दो या काली मिट्टी बोल दो दोस्तों, इसमें आपको कंफ्यूज नहीं होना है ना। तो ठीक है भाई, तो काली मिट्टी को वर्टिसोल मिट्टी कहते हैं, जो दोस्तों हमारी हाड़ौती प्रदेश में पाई जाती है। कहाँ पर दोस्तों, नोट करना, हाड़ौती के क्षेत्र में पाई जाती है, इस बात का दोस्तों ध्यान रखना, ठीक है। कोटा बूंदी बारह झालावाड़ में, ठीक है। इसके अलावा देखिए दोस्तों अगर आपको क्वेश्चन भाई ये पूछ ले कि राजस्थान में सर्वाधिक क्षेत्रफल पर है ना, मतलब दोस्तों पश्चिमी राजस्थान में कौन सी मिट्टी पाई जाती है, तो दोस्तों दो मिट्टियों का नाम आता है, एरिडिसोल्स, एरिडिसोल्स, एरिडिसोल्स और दोस्तों एंटीसोल्स, एंटीसोल्स का नाम आता है। ये दो प्रकार की मिट्टी दोस्तों पश्चिमी राजस्थान में पाई जाती है, मतलब जैसलमेर वाले एरिया में, ठीक है। इसमें देखिए एरिडिसोल्स का मतलब हो गया दोस्तों है ना शुष्क रेतीली मिट्टी, और एंटीसोल्स का मतलब हो गया अर्ध शुष्क रेतीली मिट्टी, ठीक है। तो ये राजस्थान के सर्वाधिक क्षेत्रफल पाई जाने वाली मिट्टी है दोस्तों, इस बात का ध्यान रखना, ठीक है। इसके अलावा देखिए दोस्तों अगर आपको क्वेश्चन ऐसा पूछ ले कि राजस्थान में जिप्सी फेरस मृदा है ना, जिप्सी फेरस मृदा दोस्तों राजस्थान के किस जिले में पाई जाती है? तो भाई ये एक ही जिला है, बीकानेर में पाई जाती है। क्वेश्चन दोस्तों एग्जाम में काफी बार पूछा गया है तो नोट कर लेना, बीकानेर में पाई जाती है राजस्थान में जिप्सी फेरस मृदा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट कर लेना भाई, ठीक है। तो इस प्रकार दोस्तों हमारे इस क्वेश्चन का आंसर उत्तर नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों क्या होगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों कितना गजब का प्रश्न बोल रहा है भाई, निम्नलिखित में से कौन सी नदी आंतरिक अपवाह से संबंधित नहीं है? साबी नदी, घग्गर नदी, कांकरी नदी या दोस्तों सागी नदी। अब देखिए स्टूडेंट इनमें अक्सर कंफ्यूज कहाँ पे होते हैं, एक तो साबी नदी है और एक दोस्तों सागी नदी है। तो दोस्तों साबी नदी तो आंतरिक अपवाह तंत्र वाली नदी है भाई, बिल्कुल सही बात है। और दोस्तों इस पर हमारी जोधपुरा सभ्यता बसी हुई है, है ना, जोधपुरा सभ्यता स्थित है इस सभ्यता इस नदी पर, ठीक है, साबी नदी पर। बात करें घग्गर नदी की, तो घग्गर नदी तो दोस्तों आंतरिक प्रवाह की सबसे बड़ी नदी है, सबसे बड़ी नदी है आंतरिक प्रवाह की दृष्टि से, है ना, सबसे बड़ी नदी है भाई घग्गर नदी तो, है ना। और इसको दोस्तों नोट करना, घग्गर नदी को क्या कहते हैं, राजस्थान का शोक भी कहते हैं, मृत नदी भी कहते हैं, सोतर नदी भी कहते हैं, नट नदी भी कहते हैं, इस बात का ध्यान रखना, ठीक है। कांकरी नदी दोस्तों आंतरिक प्रवाह की नदी है। बात करते हैं दोस्तों सागी नदी की, तो भाई सागी नदी नहीं है, ठीक है ना, सागी नदी नहीं है दोस्तों। उत्तर नंबर डी हमारे इस क्वेश्चन का आंसर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इसके अलावा देखिए और कौन कौन सी नदियां हैं दोस्तों जो आंतरिक प्रवाह के, के क्षेत्र में आती है ना, आंतरिक प्रवाह वाले क्षेत्र में आती है। तो दोस्तों तीन नदियां तो ये हो गई, साबी, घग्गर और कांकरी। इनके अलावा दोस्तों आप नोट करना, एग्जाम में भाई पूछा जाता है, ठीक है। तो दोस्तों कौन कौन सी नदियां हैं, नाम आता है कांतली नदी का, कांतली नदी का नाम आता है जो दोस्तों जिसके किनारे नीम का थाना में दोस्तों सीकर नीम का थाना में गणेश्वर सभ्यता स्थित है कांतली नदी पर। फिर नाम आता है रूपनगढ़ का, रूपनगढ़ नदी दोस्तों आंतरिक प्रवाह की नदी है। इसके अलावा दोस्तों नाम आता है सोता नदी का, सोता नदी का, है ना। और इसके अलावा नाम आता है लिक नदी का, लिक, है ना, लिक नदी का। और इसके अलावा दो नदियां और रह गई, एक तो है मेंढा नदी, मेंढा नदी जो सांभर झील में जाकर गिरती है, और एक है खंडेला नदी, ये भी सांभर झील में जाकर गिरती है, खंडेला नदी, ठीक है। तो दोस्तों ये सभी नदियां दोस्तों आंतरिक प्रवाह वाली नदियां हैं, इस बात का ध्यान रखना, नोट कर लेना भाई, ठीक है। इसके अलावा ये तो होगी आंतरिक प्रवाह वाली सभी नदियां। इसके अलावा देखिए एग्जाम में क्वेश्चन एक और पूछा जाता है, अगर आपको ये पूछ ले कि अरब सागर में गिरने वाली नदियां कौन कौन सी है, अरब सागर में गिरने वाली नदियां कौन कौन सी है, तो दोस्त देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका बहुत बड़ा कंसेप्ट क्लियर होने वाला है, यह बात मैं आपको पहले बता देता हूँ। अरब सागर में गिरने वाली नदियों का नाम नोट कीजिए। तो दोस्तों नाम आता है सोम माही जाखम, तीन नदियां तो ये सोम माही जाखम, और इन तीन नदियों के संगम पर संगम पर दोस्तों डूंगरपुर में बेणेश्वर धाम स्थित है, ठीक है। और इस बेणेश्वर धाम पर दोस्तों माघ पूर्णिमा को प्रतिवर्ष आदिवासियों का बहुत बड़ा एक मेले का आयोजन होता है, जिसे आदिवासियों का कुंभ कहते हैं, इस बात का थोड़ा सा ध्यान रखना, ठीक है। अब आते हैं हमारे क्वेश्चन पर। तो सोम माही जाखम ये तीन नदियां दोस्तों अरब सागर में गिरती है। इनके अलावा कौन कौन सी नदियां हैं, तो दोस्तों एक नदी का नाम आता है पश्चिमी बनास है, पश्चिमी बनास दोस्तों ये नदी का नाम है, है ना, ठीक है। इसके अलावा देखिए और कौन कौन सी नदियां हैं, तो लूणी नदी, लूणी नदी प्लस दोस्तों लूणी की जितनी भी सहायक नदियां हैं सभी अरब सागर में जाकर गिरती है। इसके अलावा वाकन नदी, वाकल नदी और दोस्तों जवाई नदी, ये सभी नदियां दोस्तों नोट करना अरब सागर में गिरने वाली नदियां। अब इन नदियों के अलावा राजस्थान में जितने भी नदियां हैं, चंबल, बनास, है ना, डाई, खारी, जितने भी नदियां हैं सभी की सभी दोस्तों किसमें जाकर गिरती है, बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियां हैं, ठीक है। अगर आप इन नदियों को याद कर लिया तो दोस्तों इनके अलावा जितने भी नदियां हैं ना, बेड़च हुई है ना दोस्तों, बेड़च हुई या दोस्तों सौतरा हुई, काली सिंधु हुई, जितने भी नदियां हैं सभी दोस्तों अरब सागर में जाकर गिरने वाली नदियां हैं। सॉरी, अरब सागर का नाम आ गया, बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियां, ठीक है, इन नदियों को छोड़कर। तो दोस्तों हमारे इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, उत्तर नंबर डी दोस्तों बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। भाई सागी नदी है वो दोस्तों आंतरिक प्रवाह की नदी नहीं है, बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदी है, ठीक है। बड़ा गजब का प्रश्न था, उत्तर नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। और दोस्तों ऐसा कंटेंट दोस्तों आपको भाई यूट्यूब पर शायद ही कोई दोस्तों प्रोवाइड कराता होगा। अगर दोस्तों आपने आर एस की तैयारी अगर आप दोस्तों सीरियस होकर कर रहे हो तो दोस्तों राजस्थान जीके के मामले में और दोस्तों इंडिया पॉलिटी और राजस्थान पॉलिटी के मामले में आपको किसी भी कोचिंग संस्थान को दोस्तों एक रुपये देने की जरूरत नहीं है। ये दोस्तों मैं गारंटी के साथ बोल रहा हूं, क्योंकि दोस्तों आपको Q50GK पर एक यूनियन, एक जेनिक और दोस्तों एक ऑथेंटिक कंटेंट दोस्तों देखने को मिलता है, जो आपकी एग्जाम में एक रामबाण, एक मील का पत्थर साबित होगा। भाई जरूर जाकर देखना। और दोस्तों हाल ही में मैं एक वीडियो अपलोड किया था कल ही दोस्तों, रा, राणा सांगा द्वारा लड़े गए युद्धों का कालानुक्रम, वो वीडियो भाई जाकर जरूर देखना, ठीक है। बहुत ही गजब का वीडियो है दोस्तों, जाकर जरूर देखना। अगर नहीं देखा तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। यहाँ पर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि राष्ट्रीय झील संरक्षण कार्यक्रम के अंतर्गत राजस्थान की निम्नलिखित में से कौन सी झील दोस्तों शामिल नहीं है। देखिए दोस्तों राष्ट्रीय झील संरक्षण कार्यक्रम की बात करें तो दोस्तों इसमें राजस्थान की छह झीलों को शामिल किया गया। कितने झीलों को? छह झीलों को शामिल किया गया भाई। तीन झीलें तो दोस्तों इस पर्सन में है। कौन सी? फतेह सागर झील, नक्की झील, आना सागर झील। ये तीनों झीलें तो दोस्तों राष्ट्रीय झील संरक्षण कार्यक्रम के अंतर्गत आती है, लेकिन राजसमंद जो झील है ये नहीं आती। तो उत्तर नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा। इसके अलावा वो तीन झीलें कौन कौन सी है तो दोस्तों नोट करना, अगर आपको क्वेश्चन ऐसा पूछ ले कि राष्ट्रीय झील संरक्षण के कार्यक्रम के अंतर्गत उदयपुर में दोस्तों या उदयपुर की कितने जिलों को शामिल किया गया है तो दो जिलों को शामिल किया गया है। अजमेर की कितने जिलों को शामिल किया गया है तो दो जिलों को शामिल किया गया, दो और दो चार। अब देखिए एक झील नक्की झील है, ये सिरोही में पड़ती है, हमारी सिरोही में पड़ती है, ठीक है। और एक झील दोस्तों जयपुर की है, मानसागर झील, मानसागर झील ये जयपुर की पड़ती है, ठीक है। तो दोस्तों कितनी होगी, ये होगी हमारे तीन दो पाँच, एक झील और रह गई, ठीक है। तो एक झील कौन सी रह गई, पुष्कर झील रह गई, है ना। तो ये दो झीलें हो गई दोस्तों, नोट करना, आना सागर झील और पुष्कर झील, ये दोनों झील दोस्तों अजमेर में स्थित है, जो राष्ट्रीय झील संरक्षण कार्यक्रम के अंतर्गत आती है, ठीक है। इसके अलावा देखिए एक झील और है कि भाई पिछोला झील है ना, ये झील दोस्तों फतेह सागर झील और पिछोला झील, ये दोनों झील दोस्तों उदयपुर में स्थित है। नक्की झील और मानसागर झील, ये टोटल छह झीलें हो गई दोस्तों, वेरी इंपॉर्टेंट है। जैसा आपको क्वेश्चन वैसे वैसा भाई आपको आंसर करना है, ठीक है। तो उत्तर नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों क्या होगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर रहे हैं।
क्या बोला देखिए बड़ा गजब का प्रश्न है। निम्नलिखित में से कौन सा सिंचाई परियोजना जिला सिंचाई परियोजना दे रखा है एक तरफ और एक तरफ जिला दे रखा है, सुमेलित नहीं है दोस्तों, ये देखना। देखिए बिलास सिंचाई परियोजना है वो दोस्तों बारह जिले में स्थित है, बिल्कुल सही बात है। चोली सिंचाई परियोजना की बात करें तो दोस्तों ये डूंगरपुर में स्थित है, या पांचना सिंचाई परियोजना की बात करें तो करौली में स्थित है, गरदरा सिंचाई परियोजना की बात करें तो बूंदी जिले में स्थित है। तो दोस्तों हमारे इस क्वेश्चन का आंसर उत्तर नंबर बी भाई बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चोली सिंचाई परियोजना दोस्तों कहाँ पर स्थित है? झालावाड़ में स्थित है, झालावाड़ में पड़ती है दोस्तों चोली सिंचाई परियोजना, न कि डूंगरपुर में पड़ती है। अब देखिए देखिए दोस्तों ये क्वेश्चन भाई एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी इंपॉर्टेंट है। कैसे? क्योंकि दोस्तों सिंचाई परियोजनाओं से संबंधित एग्जाम में काफी बार दोस्तों क्वेश्चन पूछा जाता है। तो आप दोस्तों जो मुख्य सिंचाई परियोजना है, मेन मेन सिंचाई परियोजना है, वो दोस्तों हम कोशिश करेंगे कंप्लीट दोस्तों कवर करने की। यहाँ पर देखिए दोस्तों बात हो रही है सिंचाई परियोजना की, तो दोस्तों नोट करना झालावाड़ जिले की प्रमुख सिंचाई परियोजना है, वेरी इंपॉर्टेंट है झालावाड़ सिंचाई परियोजना की एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। झालावाड़ की प्रमुख सिंचाई परियोजना कौन कौन सी है तो नोट करना रेवा सिंचाई परियोजना, छापी सिंचाई परियोजना, छापी सिंचाई परियोजना, इसके अलावा हरीश चंद्र सागर परियोजना, हरीश चंद्र सागर सिंचाई परियोजना, भीम सागर परियोजना, भीम सागर सिंचाई परियोजना, इसके अलावा देखिए चोनली सिंचाई परियोजना ये भी झालावाड़ में आती है। तो दोस्तों ये सभी सिंचाई परियोजना झालावाड़ जिले में स्थित है, ठीक है। ये जितने भी मैंने नाम बताए सभी के सब झालावाड़ जिले में स्थित है और बड़ा गजब का प्रश्न है दोस्तों, नोट कर लेना, ठीक है। इसके अलावा देखिए एक सिंचाई परियोजना और है फरवन सिंचाई परियोजना। तो दोस्तों अगर ये एग्जाम में आ जाए तो, तो दोस्तों ध्यान रखना ये तीन जिलों की संयुक्त परियोजना है। कौन कौन सी जिलों की? कोटा की, बारां की और दोस्तों हमारे झालावाड़ की, ठीक है। तो तीन जिलों की संयुक्त परियोजना है, वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ध्यान रखना, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों क्या होगा। इसके अलावा और कौन कौन सी सिंचाई परियोजनाएं हैं तो भाई नोट करना, डूंगरपुर में कौन कौन सी है तो सोम कमला अंबा सिंचाई परियोजना, सोम कमला अंबा, एक मिनट, सोम कमला अंबा सिंचाई परियोजना दोस्तों डूंगरपुर में स्थित है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर ध्यान देना, यहाँ पर ध्यान देना, अगर आपको पूछ ले सोम कागदर सिंचाई परियोजना कहाँ स्थित है, सोम कागदर कागदर सिंचाई परियोजना कहाँ स्थित है, तो दोस्तों ये नोट करना, ये तो है उदयपुर में, है ना, उदयपुर में, और ये सोम कमला अंबा सिंचाई परियोजना दोस्तों हमारी डूंगरपुर में पड़ती है, इस बात का दोस्तों ध्यान रखना। डूंगरपुर में इसके अलावा एक सिंचाई परियोजना और है, कौन कौन सी? बीखाबाई, बीखाबाई सागवाड़ा, सागवाड़ा नहर सिंचाई परियोजना, ये भी डूंगरपुर में स्थित है भाई, है ना। नहर सिंचाई परियोजना ये भी डूंगरपुर में स्थित है। तो डूंगरपुर में दो सिंचाई परियोजना स्थित है, बीखाबाई सागवाड़ा नहर सिंचाई परियोजना और सोम कमला अंबा सिंचाई परियोजना, ठीक है। इसके अलावा उदयपुर की बात करें तो उदयपुर में सोम कागदर सिंचाई परियोजना स्थित है। इसके अलावा दोस्तों मानसी वाकल है, है ना, मानसी वाकल सिंचाई परियोजना ये भी दोस्तों उदयपुर में स्थित है, ठीक है। ये तो होगी दोस्तों उदयपुर की बात। अब दोस्तों बात करते हैं हम किसकी, बारह की बात करते हैं। तो दोस्तों इसमें भी तीन सिंचाई परियोजना और नोट करना, एक तो होगी बिलास सिंचाई परियोजना, इसके अलावा देखिए नोट करना, इसके अलावा दोस्तों लहासी सिंचाई परियोजना, इसके अलावा दोस्तों अंधेरी सिंचाई परियोजना, अंधेरी सिंचाई परियोजना, इसके अलावा बैंथली सिंचाई परियोजना, ये दोस्तों तीनों सिंचाई परियोजना भी दोस्तों बारह जिले में स्थित है। बड़ा गजब का प्रश्न था, ठीक है। अब बात करते हैं बूंदी जिले की, तो दोस्तों इसमें भी दो सिंचाई परियोजना और रह गई, एक तो चाकण सिंचाई परियोजना, चाकण सिंचाई परियोजना, एक दोस्तों संतूर माता सिंचाई परियोजना, संतूर माता सिंचाई परियोजना, ये भी दोस्तों बूंदी जिले में स्थित है। तो बड़ा गजब का प्रश्न था दोस्तों। हमारे इस क्वेश्चन का आंसर बताइए क्या हो जाएगा, उत्तर नंबर दोस्तों क्या हो जाएगा, उत्तर नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगर दोस्तों इनसे संबंधित एग्जाम में कभी दोस्तों भविष्य में क्वेश्चन पूछ ले तो भाई गलती नहीं करना है हमको, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों क्या होगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों ये क्वेश्चन बड़ा आसान सा प्रश्न है, राजस्थान में कौन सी तिलहन की फसल रबी के मौसम में बोई जाती है? तो दोस्तों ध्यान रखना सरसों बोई जाती है, उत्तर नंबर एक दोस्तों बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। और दोस्तों रबी की फसलों के लिए पश्चिमी विक्षोभ से आने वाली, पश्चिमी विक्षोभ विक्षोभों से होने वाली शीतकालीन वर्षा, शीतकालीन वर्षा जिसको कहते हैं, जिसको आवाज़ नहीं आ रही सही, जिसको दोस्तों मावठ कहते हैं, ये शीतकालीन वर्षा होती है, ध्यान रखना, जिसके जो दोस्तों रबी की फसलों के लिए बहुत ही लाभदायी होती है दोस्तों। इसे इसको गोल्डन ड्रॉप्स भी कहते हैं मावठ को, ठीक है। तो इसमें दोस्तों आपको कंफ्यूज नहीं होना है, उत्तर नंबर एक दोस्तों बिल्कुल सही हो जाएगा भाई, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों क्या होगा। क्वेश्चन तो ये है क्वेश्चन तो आवाज़ नहीं आ रही कि फिर से, एक मिनट दोस्तों, एक मिनट रुकिए। यहाँ पर देखिए दोस्तों क्वेश्चन तो भाई ये है गजब का, क्या बोल रहा है, कौन सा औद्योगिक पार्क और दोस्तों स्थान सही सुमिलित नहीं है, है ना। एक तरफ दोस्तों औद्योगिक पार्क है और एक तरफ दोस्तों उनका स्थान। देखिए चमड़ा औद्योगिक पार्क है वो दोस्तों अचरोड़ में स्थित है, या जापानी पार्क नीमराना में स्थित है, या स्टोन पार्क धौलपुर में, होजरी पार्क चौपंकी में। अब देखिए दोस्तों हमारे इस क्वेश्चन का आंसर उत्तर नंबर एक दोस्तों बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चमड़ा पार्क दोस्तों मानपुरा माचेड़ी में स्थित है, मानपुरा माचेड़ी में स्थित है, और ये कहाँ पर पड़ती है तो दोस्तों ये हमारे जयपुर जिले में पड़ती है, इस बात का ध्यान रखना, ठीक है। तो उत्तर नंबर एक भाई बिल्कुल सही हो जाएगा। इसके अलावा जापानी पार्क दोस्तों नीमराना अलवर में स्थित है, स्टोन पार्क धौलपुर में स्थित है, होजरी पार्क भी दोस्तों हमारा कहाँ पर स्थित है, भिवाड़ी अलवर में स्थित है, इस बात का ध्यान रखना, ये भी अलवर में पड़ता है। होजरी पार्क चौपन के ना जो अलवर में पड़ता है। तो उत्तर नंबर एक बिल्कुल सही हो जाएगा। इसके अलावा देखें दोस्तों अगर आपको क्वेश्चन ऐसा पूछ ले कि कोरियाई पार्क कहाँ स्थित है, कोरियाई पार्क कहाँ स्थित है, कोरियाई पार्क कहाँ स्थित है, तो दोस्तों ये नोट करना, ये दोस्तों गिलोट अलवर में स्थित है, गिलोट अलवर में स्थित है। इसके अलावा अगर आपको ये सब पूछ ले कि राजस्थान में टेक्सटाइल टेक्सटाइल टाइल पार्क कहाँ स्थित है, तो गलती से भीलवाड़ा मत कर देना, ये दोस्तों सिलोरा सिलोरा अजमेर में स्थित है, सिलोरा अजमेर में स्थित है, इस बात का दोस्तों ध्यान रखना, ठीक है। तो बड़ा गजब का प्रश्न था, ऐसा क्वेश्चन दोस्तों अगर भविष्य में पूछ ले तो गलती नहीं होनी चाहिए, उत्तर नंबर एक बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। इसके अलावा देखिए दोस्तों पार्क, हमारी बात हो रही है औद्योगिक पार्क से संबंधित, ठीक है। तो अगर आपको क्वेश्चन ऐसा पूछ ले कि राजस्थान का पहला मेगा फूड पार्क कौन सा है ना, राजस्थान का राजस्थान का पहला पहला मेगा फूड पार्क अगर आपको पूछ ले, एक मिनट दोस्तों, फूड पार्क पूछ ले एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी इंपॉर्टेंट फैक्ट बता रहा हूं दोस्तों, बड़े गजब के फैक्ट है जो आपके एग्जाम में भाई हूबहू छपेंगे, है ना। तो दोस्तों नोट करना कौन सा है, कौन सा है दोस्तों, ग्रीन टेक, पता नहीं माइक में क्या एरर हो रहा है, अभी भी नहीं आ रही की आवाज़, एक मिनट। राजस्थान का पहला मेगा फूड पार्क कौन सा है? तो दोस्तों नोट करना green tech mega food park दोस्तों, फूड पार्क दोस्तों राजस्थान का पहला मेगा फूड पार्क है, बड़ा गजब का। और दोस्तों ये हमारे अजमेर जिले में स्थित है, इस बात का दोस्तों ध्यान रखना, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बड़ा गजब का प्रश्न था। इसके अलावा दोस्तों नोट करना, साथ ही साथ आप ये भी नोट करना कि राजस्थान में जो रिको है ना, रिको जो रिको है उसके द्वारा दोस्तों राजस्थान में चार फूड पार्क दोस्तों स्थापित किए गए हैं, चार फूड पार्क भाई स्थापित किए गए हैं, बड़ा गजब का प्रश्न था। नोट करना दोस्तों कौन कौन से हैं। एक तो स्थापित किया है बोरनाडा, बोरनाडा जोधपुर में स्थापित किया गया है, बोरनाडा जोधपुर में स्थापित किया गया है। दो नंबर पे दोस्तों नोट करना कोटा में स्थापित किया गया है। और तीसरा पार्क किया गया है अलवर में, और दोस्तों चौथा पार्क किया गया अलवर में हो गया तीसरा, चौथा पार्क किया गया श्री गंगानगर में, श्री गंगानगर में दोस्तों रिको द्वारा चार स्थापित फूड पार्क है। बड़ा गजब का प्रश्न था दोस्तों, हर बार यहाँ से एग्जाम में प्रश्न पुटअप होता है, तो दोस्तों ध्यान रखना हमारे इस क्वेश्चन का आंसर उत्तर नंबर एक बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों क्या होगा। देखिए दोस्तों ऑथेंटिक कंटेंट बताने में भाई टाइम जरूर लगता है, लेकिन दोस्तों जो बताऊंगा ना हूबहू दोस्तों आपके एग्जाम में छपेगा। यार महल बनाने में टाइम लगता है, झोंपड़ी बनाने में कभी टाइम नहीं लगता, क्योंकि दोस्तों रटा रटा कंटेंट नहीं है भाई, मेहनत से तैयार किया गया कंटेंट है। और दोस्तों थोड़ी सी माइक में एरर आ जाता है बीच में, तो दोस्तों उसके लिए मैं आपसे क्षमा चाहता हूँ, ठीक है। थोड़ा सा यार मैनेज कर लीजिए आप भी दोस्तों, आपका भाई आपके लिए यार इतनी मेहनत कर रहा है तो दोस्तों आप थोड़ा सा मैनेज तो कर ही सकते हैं ना, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, कौन सा बांध दोस्तों जिला सही सुमिलित नहीं है, है ना। एक तरफ दोस्तों यहाँ पर देखिए दोस्तों एक तरफ बांध है और एक तरफ दोस्तों जिला है। देखिए गोसुंडा बांध दोस्तों चित्तौड़गढ़ में स्थित है, हिंगोनिया बांध जयपुर में स्थित है, या मोरा सागर बांध टोंक में स्थित है, या दोस्तों पांचना बांध करौली में स्थित है। तो दोस्तों हमारे इस क्वेश्चन का आंसर बताइए क्या होगा, तो उत्तर नंबर दोस्तों सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। मोरा सागर बांध दोस्तों सवाई माधोपुर में स्थित है। कहाँ स्थित है? सवाई माधोपुर में स्थित है भाई, इस बात का दोस्तों ध्यान रखना, ठीक है। टोंक में तो दोस्तों बीसलपुर है, बीसलपुर बांध स्थित है टोंक में, है ना, इसमें आपको कंफ्यूजन होना। इसके अलावा देखिए दोस्तों मैं आपको कुछ यहाँ पर फैक्ट बताने वाला हूँ, राजस्थान के प्रमुख बांध बताने वाला हूँ जहां से दोस्तों एग्जाम में क्वेश्चन बार बार रिपीट होता है, ठीक है। पहला बांध दोस्तों नोट करना राणा प्रताप सागर बांध, राणा प्रताप सागर बांध भाई, है ना, ये कहाँ स्थित है? तो दोस्तों चित्तौड़गढ़ में स्थित है, चित्तौड़गढ़ में स्थित है राणा प्रताप सागर बांध और राज्य का सबसे बड़ा बांध है, ठीक है। इसके अलावा नोट करना बाखली बांध कहाँ स्थित है? ये दोस्तों ये कहाँ स्थित है? ये हमारा दोस्तों जालोर में पड़ता है, जालोर में पड़ता है। और दोस्तों जालोर में दोस्तों किस नदी पर स्थित है? तो सूखड़ी नदी पर स्थित है। राणा प्रताप सागर बांध चंबल नदी पर स्थित है, इस बात का ध्यान रखना है। चंबल नदी पर दोस्तों राजस्थान में एक और बांध स्थित है, जवाहर सागर बांध है, जवाहर सागर बांध भी दोस्तों चंबल नदी पर स्थित है, ठीक है। इसके अलावा देखिए दोस्तों नोट करना, अगर आपको पूछे जवाई बांध कहाँ स्थित है, जवाई बांध दोस्तों पाली जिले में स्थित है और इसे मारवाड़ का अमृत सरोवर कहते हैं, है ना, मारवाड़ का अमृत सरोवर कहते हैं जवाई बांध को, ठीक है। इसके अलावा देखिए दोस्तों अगर आपको क्वेश्चन ये पूछ ले कि हेमावास बांध कहाँ स्थित है, हेमावास बांध कहाँ स्थित है, तो दोस्तों हेमावास बांध हमारे किस जिले में पड़ता है? पाली जिले में पड़ता है। और ये भी दोस्तों ध्यान रखना बांडी नदी पर स्थित है, इस बात का थोड़ा सा ध्यान रखना भाई, ठीक है। इसके अलावा और कौन सा बांध रह गया भाई? तो मेजा बांध रह गया, मेजा बांध। तो दोस्तों ये मेजा बांध भीलवाड़ा में कोठारी नदी पर स्थित है। ये क्वेश्चन दोस्तों बार बार एग्जाम में पूछा जाता है, ध्यान रखना, ठीक है। इसके अलावा अजान बांध रह गया, अजान बांध, अजान बांध और दोस्तों बंद बंद बारेठा बांध रह गया। ये दोनों बांध दोस्तों कहाँ स्थित है? ये दोनों बांध दोस्तों हमारे भरतपुर में स्थित है दोस्तों। इसमें आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। ये थे दोस्तों राजस्थान के प्रमुख बांध, ठीक है। तो दोस्तों हमारे इस क्वेश्चन का आंसर उत्तर नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों क्या होगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों एक क्वेश्चन भाई डिलीट किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या बोल रहा है। देखिए क्या बोल रहा है क्वेश्चन। क्वेश्चन ये है कि कौन सा हस्तशिल्प और स्थान सही सुमिलित भाई नहीं है। देखिए एक तरफ दोस्तों हस्तशिल्प औद्योगिक स्थान है और एक तरफ दोस्तों उनके उनसे संबंधित स्थान है, ठीक है। देखिए बंदेज की बात करें जैसे टाई एवं डाई कहते हैं, ये दोस्तों जयपुर जिले में स्थित है, बिल्कुल सही बात है। मसूरिया साड़ी की बात करें तो केथुन कोटा की है, केथुन कोटा की फेमस है, ये बात भी बिल्कुल सही है। लकड़ी के खिलौने दोस्तों है ना, लकड़ी के खिलौने का मतलब हो गया काष्ठ कला। काष्ठ कला कहाँ की प्रसिद्ध है? काष्ठ कला दोस्तों तो बस्सी की प्रसिद्ध है, चित्तौड़गढ़ में पड़ती है, चित्तौड़गढ़ में पड़ती है, ये बात भी बिल्कुल सही है। तो हमारे इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? उत्तर नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तारकशी का काम दोस्तों कहाँ पर किया जाता है? नाथ द्वारा में किया जाता है, नाथ द्वारा में किया जाता है भाई, ठीक है। बड़ा इंपॉर्टेंट है। और नाथ द्वारा के देखिए दोस्तों काफी सारी चीजें फेमस है भाई, नाथ द्वारा की बहुत सारी चीजें फेमस है और सभी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, तो नोट करना। नाथ द्वारा की बात बता रहा हूँ मैं आपको, बात कर रहा हूँ मैं नाथ द्वारा की। नाथ द्वारा राजसमंद में पड़ता है, नाथ द्वारा राजसमंद में पड़ता है दोस्तों, ये नोट करना है ना, ठीक है। नाथ द्वारा की दोस्तों नोट करना, पिछवाई पेंटिंग प्रसिद्ध है, है ना, पिछवाई पेंटिंग प्रसिद्ध है नाथ द्वारा की। इसके अलावा नाथ द्वारा का हवेली संगीत भी प्रसिद्ध है, हवेली संगीत प्रसिद्ध है। नाथ द्वारा की गुलाबी गणगौर प्रसिद्ध है, गुलाबी गणगौर जो चैत्र शुक्ल पंचमी को मनाई जाती है, ठीक है। नाथ द्वारा की दोस्तों और क्या क्या प्रसिद्ध है? अन्नकूट महोत्सव भी नाथ द्वारा का प्रसिद्ध है, अन्नकूट महोत्सव भी है ना। इसके अलावा तारकशी के आभूषण भी नाथ द्वारा की फेमस है। इसके अलावा केले के पत्तों की सांझी है ना, केले के पत्तों की सांझी, पत्तों की सांझी भी दोस्तों नाथ द्वारा की फेमस है। और सांझी का अर्थ दोस्तों इसमें क्या होता है? पार्वती होता है। ये क्वेश्चन दोस्तों सेकंड ग्रेड में पूछा गया था, हाल ही में थोड़े दिन पहले एग्जाम लगी थी उसमें, ठीक है। इसके अलावा देखिए दोस्तों यहाँ पर एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि नाथ द्वारा की दो महिला चित्रकार हैं, दो महिला चित्रकार है, महिला चित्रकार नाथ द्वारा चित्रकला शैली की दो महिला चित्रकार है, कौन कौन सी दोस्तों? कमला और इलायची, कमला और इलायची दोस्तों ये भी फेमस है भाई नाथ द्वारा की, ठीक है। इस बात का दोस्तों ध्यान रखना, जैसा आपको क्वेश्चन पूछे वैसा भाई आपको आंसर बताना है। तो हमारे इस क्वेश्चन का आंसर उत्तर नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों क्या होगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों बड़ा गजब का प्रश्न है भाई, क्या बोल रहा है?
ये बोल रहा है दोस्तों चंबल और माई सुगंधा किस फसल की उन्नत किस्में हैं? तो दोस्तों नोट करना चना, सरसों, चावल या गन्ना। तो दोस्तों ध्यान रखना चंबल और माई सुगंधा मैंने आपको कितने बार बताया कि दोस्तों माई सुगंधा चावल की किस्म है, है ना। उत्तर नंबर क्या हो जाएगा? सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगर आपको माही धवल है, माही धवल या दोस्तों माही कंचन पूछ ले किस फसल की उन्नत किस्म है, तब दोस्तों आपको करना है मक्का। ये दोस्तों मक्का की किस्म है, बांसवाड़ा कृषि अनुसंधान केंद्र के द्वारा विकसित की गई किस्में है दोस्तों, वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इसमें भाई आपको कंफ्यूज नहीं होना है। माही कंचन और माही धवल पूछ ले तो दोस्तों ये मक्का की किस्म है, और माही सुगंधा पूछे तो दोस्तों ये चावल की किस्म है, इसमें भाई आपको कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। तो बड़ा गजब का प्रश्न था दोस्तों, इस बात का ध्यान रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं भाई क्या होगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, एक मिनट। यहाँ पर देखिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान का डेगाना बाखरी क्षेत्र किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? बेरिलियम, तांबा, टंगस्टन, चांदी। तो दोस्तों हमारे इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा उत्तर नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। टंगस्टन की सबसे बड़ी खान है दोस्तों डेगाना बाखरी, जो हमारे नागौर जिले में पड़ती है। कहाँ पर पड़ती है? नागौर जिले में पड़ती है। इसके अलावा नागौर जिले के अलावा दोस्तों और टंगस्टन की खानें कौन कौन सी है? तो दोस्तों वालदा, वालदा है, जो वालदा कहाँ पर पड़ता है? सिरोही जिले में स्थित है, ये भी टंगस्टन की खान है। और दोस्तों इसके अलावा ना, नोट करना नाना खराब है, नाना खराब दोस्तों ये हमारे पाली जिले में स्थित है, ठीक है। ये भी दोस्तों टंगस्टन की खान है। तो उत्तर नंबर सी बिल्कुल करेक्ट रहेगा। बेरिलियम की बात करें तो बांदेर सिंदरी दोस्तों बेरिलियम का सुप्रसिद्ध दोस्तों खान है, ठीक है। इसके अलावा चांदी की बात करें है ना, चांदी का मतलब शीशे जस्ते की बात करें तो दोस्तों शीशे जस्ते की राजस्थान में उदयपुर में जावर सबसे बड़ी खान है। इसके अलावा तांबे की बात करें तो तांबा दोस्तों हमारा कोलन, बगोनी, अकावली है ना, केथड़ी, सिंगाना और झुंझुनू में दोस्तों सबसे ज्यादा तांबा उत्पादन होता है। तो उत्तर नंबर दोस्तों हमारे इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों क्या होगा। बड़ा गजब का प्रश्न दोस्तों, क्या बोल रहा है, राजस्थान में दो हजार बीस इक्कीस में कितने जिले भाई अकाल से प्रभावित हुए हैं? नौ, इक्कीस, दस, छह। तो दोस्तों हमारे इस क्वेश्चन का आंसर बताइए क्या हो जाएगा? उत्तर नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। छह जिले दोस्तों दो हज़ार बीस इक्कीस में अकाल से इफेक्टिव दोस्तों हुए हैं, ठीक है। इसके अलावा देखिए दोस्तों अगर आपको क्वेश्चन ऐसा पूछ ले कि दो हज़ार इक्कीस बाईस में पूछ ले तो दो हज़ार इक्कीस बाईस में पूछ ले तो आपको क्या करेंगे? तो दोस्तों राजस्थान के टोटल दोस्तों इक्कीस बाईस में दस जिले प्रभावित हुए। कितने जिले? दस जिले प्रभावित हुए अगर इक्कीस बाईस एग्जाम में आए तो, है ना। अगर आपको पूछे दो हज़ार बाईस तेईस में पूछे तब क्या कहना है? तो दोस्तों एक जिला अकाल से प्रभावित रहने की संभावना है, इसमें आपको गलती नहीं करनी। इसके अलावा देखिए दोस्तों एक क्वेश्चन और रह गया, इंपॉर्टेंट है कि दोस्तों अगर आपको क्वेश्चन ऐसा पूछे कि राजस्थान में सर्वाधिक जिले किस वर्ष दोस्तों अकाल से प्रभावित थे, है ना, तो दोस्तों नोट करना दो हज़ार, दो हज़ार दो, दो हज़ार तीन को, दो हज़ार तीन को दोस्तों राजस्थान के सबसे ज़्यादा जिले दोस्तों अकाल से इफेक्टिव थे। और दोस्तों कितने जिले थे टोटल उस समय दोस्तों राजस्थान के बत्तीस जिले थे, बत्तीस के बत्तीस जिले दोस्तों अकाल से इफेक्टिव थे, ठीक है। तो इस प्रकार दोस्तों हमारे इस क्वेश्चन का आंसर उत्तर नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों क्या होगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में वनों को काटकर व जलाकर की जाने वाली कृषि क्या कहलाती है? कच्छाबू, पाल, वालरा, गमेजी। तो दोस्तों हमारे इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा वालरा कहलाती है। उत्तर नंबर दोस्तों सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगर यही कृषि दोस्तों इसको स्थानांतरित कृषि भी कहते हैं भाई, क्या कहते हैं? स्थानांतरित स्थानांतरित कृषि भी कहते हैं दोस्तों, इस बात का ध्यान रखना है ना। और इस कृषि को दोस्तों ध्यान रखना जूमिंग खेती भी कहते हैं। क्या कहते हैं? जूमिंग खेती भी कहते हैं दोस्तों, इस बात का ध्यान रखना आपको, ठीक है। अब दोस्तों अगर मान लो यही कृषि दोस्तों जो वालरा है, यह कृषि अगर दोस्तों पहाड़ों में की जाती है, है ना, पहाड़ों में की जाती है तो दोस्तों ध्यान रखना इसको क्या कहते हैं? चिमाता कहते हैं। अगर यही कृषि दोस्तों अगर मैदानों में की जाती है तो दोस्तों इसको क्या कहते हैं? दजिया कहते हैं। इस बात में दोस्तों आपको कंफ्यूज नहीं होना, ठीक है। बड़े गजब का प्रश्न था दोस्तों, है ना, वालरा से संबंधित। और दोस्तों ये राजस्थान के दक्षिणी राजस्थान में की जाती है, दक्षिणी राजस्थान में आदिवासियों द्वारा की जाने वाली कृषि दोस्तों वेरी इंपॉर्टेंट, उत्तर नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। गमेती क्या होता है? गमेती दोस्तों भील जनजाति के मुखिया को गमेती कहते हैं ना, गमेती कहते हैं भील जनजाति के मुखिया को क्या कहते हैं? गमेती कहते हैं। और भील जनजाति की महिलाओं द्वारा दोस्तों जो जो घुटने तक है, जो घुटने तक घाघरा पहने जाता है, घाघरा पहना जाता है, उसको दोस्तों कच्छाबू कहते हैं। इस बात का दोस्तों ध्यान रखना। तो दोस्तों ये बड़ा गजब का प्रश्न था। उत्तर नंबर दोस्तों हमारे इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों ये था आज का हमारा दोस्तों RAS Pre दो हज़ार तेईस दो हज़ार तेईस और दोस्तों Rajasthan police SI sub inspector के लिए दोस्तों हमारा मॉडल पेपर दोस्तों उनतीसवां मॉडल पेपर था। इससे पहले दोस्तों 28 मॉडल पेपर हो चुके हैं। अगर दोस्तों आपने नहीं देखा ना तो भाई जाकर जरूर देखना। और दोस्तों ऐसा कंटेंट दोस्तों मैं फिर से बोल रहा हूँ सिर्फ और सिर्फ यार आपके लिए आपका भाई भाई तैयार करता है, ठीक है। मेहनत से तैयार किया कंटेंट दोस्तों, रटा रटा कंटेंट नहीं है। देखिए दोस्तों भले ही हमारा चैनल छोटा है, भले ही दोस्तों मेरे पास है ना आपके लिए दोस्तों पढ़ाने के लिए उपकरण दोस्तों कम है, एक छोटा सा मोबाइल से दोस्तों मैं आपको पढ़ाता हूँ, लेकिन दोस्तों ऐसा कंटेंट देता हूँ जो राजस्थान की बड़ी बड़ी कोचिंग संस्थान दोस्तों आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट दोस्तों प्रोवाइड नहीं कराते। इसके लिए यार आपका फर्ज बनता है चैनल को दोस्तों जरूर सब्सक्राइब कर देना। और दोस्तों आने वाले भविष्य में दोस्तों आने वाले भविष्य में जल्दी दोस्तों आपको दोस्तों बोर्ड पर दोस्तों मैं पढ़ाता नजर आऊंगा, अगर दोस्तों आपका सपोर्ट रहा तो। तो दोस्तों आप दोस्तों वीडियो को जरूर लाइक कर देना, वीडियो को देखना दोस्तों नहीं भूले। अगर आपको यकीनन दोस्तों पहली बार में सिलेक्शन लेना है तो दोस्तों जरूर हमारे वीडियो के जितने भी दोस्तों मॉडल पेपर अब तक दोस्तों उनतीस मॉडल पेपर हो चुके हैं, सभी दोस्तों मॉडल पेपर देखना। और आपकी एग्जाम तक दोस्तों आपका भाई आपके साथ कंधे से कंधे मिलाकर खड़ा है। राजस्थान जीके, इंडिया पॉलिटी और राजस्थान पॉलिटी में किसी भी कोचिंग संस्थान को एक रुपये देने की जरूरत नहीं है। देखिए दोस्तों बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट दोस्तों आपका भाई यहाँ पर एक जेन्युइन, ऑथेंटिक और यूनिक कंटेंट के साथ दोस्तों आपके साथ भाई साथ खड़ा है। इसमें कोई दोस्तों कंफ्यूजन नहीं होने चाहिए आपको, ठीक है। तो दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत, थैंक यू. मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में जल्द ही।